प्रिविद्यार्तियों आज इंकम टेक्स में जो डेप्रिशेशन चैप्टर चल रहा है जैसा कि इससे पहले वाले रख्यान में आपको बताया था कि किसी भी वेवसाइब की जब आई कैलकुलेट करते हैं तो उसमें संपत्यों के अलग-अलग समू के आधार पर जो आईकर में विबिन दरह निर्दाइद की गई है उसके अनुसार समू बनाते हैं तो देखे सबसे पहले जो इस्थाई संपत्या है उसमें सबसे पहले है भवन बिल्डिंग की जो rate of depreciation है वो किस तरह से निर्दाइद की गई है बिल्डिंग में क्या-क्या सामिल है सडके भी सामिल है पुल भी सामिल है पुलिया भी सामिल है कुवा और नलकूब भी सामिल है मकान कारखाना गोदाम जो भी निर्मान जिस पर हो रखा है वो सब बवन में सामिल है तो सबसे पहली जो ग्रुप बनाये गए है वो है करमचार्यों के निवासेतू पर्युक्त बवन मुख्यत करमचारियों के निवास है तू जिसका शेत्रपल कम से कम टू थड़ है निवास में प्रयुक्त हो रहा हो परियुक्त जो होटल और बोर्डिंग हाउस के रूप में न हो चाहे ऐसे मकानों का शेत्रवल कुछ भी हो चाहे ऐसे मकानों का निर्मान कभी भी हुआ हो इनका पहला सोमू माना जाएगा पांच परसेंट की रेट से डेपरिशन एलव होगा दूसरा समू जो है सेकंड ब्लॉग जो है बिल्डिंग का वो व्यवसाई हैतु परियुक्त भवन जिसमें होटल और बॉर्डिंग हाउस के रूप में परियुक्त भवन हो सकता है कार खाना, कारियले, गोदाम, दुकान आदी के रूप में परियुक्त व्यवसाइक भवन हो सकता है या करमचारियों के निवास हैतू परियुक्त वो मकान जिनका वन थर से अधिक भाग व्यवसाइतू परियुक्त होता है तो इसको second group में रखा जाएगा, block second में, जिसकी rate of depreciation 10% होगी तीसरा जो group बनाया गया है, तीसरा जो block है, building का उसमें 40% की rate से लगेगा, और वो 40% वाली जो भवन है, वो विशेश उद्देश अतू परियुक्त भवन है जिसमें पूनत अस्थाई डाचे, अस्थाई निर्मान और जल की आपूर्तियम सफायेतू लगाए गई, machine, plant के लिए बनाया गया भवन ये 40% की rate से इस पर दर लगेगी, तो इस तरह से ये building की जो rates हैं, वो आगई अब आईए furniture fitting के संबन में depreciation की क्या rates हैं, क्योंकि furniture fitting में कोई अंतर नहीं है, चाई furniture हो, चाई fittings हो उस पर एक ही दर से, एक ही group है, वो है 10%, सामान या दर सभी प्रकार की furniture पर समान दर से स्विकर्थ राज होगा, राज की दर नेदाईत है इसमें और क्या नियम ध्यान रखेंगे जब अपन furniture का, furniture में सभी प्रकार का furniture सामिल है चाई वो इस्टील का हो, लकडी का हो, प्लास्टिक का हो, या अन्निक किसी प्रकार का हो fitting में विद्यूत fitting जो electrical fittings है, बिजली के तार, socket, switch, pancate, tube light आदी भी समलीत है नियोकता दवारा करमचारी को उपलब्द कराएगे मकान के साथ-साथ, यदि furniture भी उपलब्द कराएगा है तो ऐसे furniture पर भी 10% की दर से राज की कटोती मिलेगी यदि furniture कारियाले में अलग-लग cabin बनाने के उद्यूशन से लगड़ी का partition किया गया है वातनो कूल कारियाले की दसा में लगड़ी की छत फॉल सिलिंग बनाई गई है या किंद्रिये वातनो कूल करने के लिए प्रयुक लोए की fitting भी सामिल है यदि कोई furniture उत्पादन प्रक्रिया का अभिन अंग हो तो उसे plant नहीं माना जाएगा उस पर भी furniture की तरह ही गास लगेगा मकान में लगेवे खिड़की दरवाजों को furniture fitting में नहीं माना जाता है बलकि वो मकान की लागत का हिस्सा माने जाते हैं इसलिए उस पर building के रूप में जो है depreciation की rate लगेगी अब देखें जो next है plant and machine plant and machine में जो group बनाए गए हैं वो चार group बनाए गए हैं block 5, block 6, block 7, block 8 तो सबसे पहले देखें block 5 में कौन-कौन सी plant machine को सामिल करेंगे जो depreciation की सामान ये दर है जो block 6 और 7 और 8 में नहीं सामिल होगी उन सब पर 15% depreciation लगेगा दूसरा कार वेवसा है है तू खरीदी गई हो और परियोग में लाई गई ऐसी motor car जो taxi के रूप में किराय पर नहीं चलाई जाती है उस पर 15% block 6 में क्या आएगा जिसकी rate of depression 20% है उसमें सामिल होंगे जहाज समुद्री जहाज जिसमें लगडी के पतवार के साथ danger भी सामिल है desert भी सामिल है tug भी सामिल है barge भी सामिल है survey launch भी सामिल है fishing boat भी सामिल है और देश के आंतिक जल मार्ग में चलने वाले जहाज जिसमें सभी speed board भी सामिल है इन पर 20% depression एलव होगा block 7 में taxi और motor bus जो taxi के रूप में परियुक कार है motor bus है motor lorry है 30% depression लगेगा rubber और plastic के समान में परियुक साचे 30% लगेगा semi connector होद्योग में integrated circuits बनाने है तो परियुक machine और plant उस पर भी 30% लगेगा तो ये group block 7 की जो है plant and machine आ गया है जिनकी rate of definition 30% है अब groups 8 में 40% की rate से depression लगेगा और वो 40% है हवाई जाज और हवाई इंजन वानी जीक कर जो वानी जीक वहान जो एक 10,998 से लेके 19 तक क्रह किये गए है जिनका प्रियोग website में एक अप्रेल 99 से पहले कर लिया गया हो उन पर 40% है विशिश प्रकार के जीवन रक्षक चिकिसा उपकरन 40% है और काच और प्लास्टिक बने कंटेनर जिनने पुना भरन के रूप में प्रियोग किया जा सकता है 40% है एक जन्वरी 2009 या उसके बाद क्रह की गए ने वानिजिक वहनों पर 40% है कंप्यूटर और स्वाप्ट फेयर पर डेप्रिशिशन 40% है पुस्त कें करदाता द्वारा अपने पेशे हैतु क्रह की गई सभी प्रकार की पुस्तों का डेप्रिशेशन 40% है जिसमें वार्षिक प्रकाशन एवं करदाता द्वारा किराय है तू दी जाने वाली पुस्त के भी सामिल है गैस सिलिंडर जिसमें वाल्स रेगुलेटर भी सामिल है काच उद्योक में पद्यूक्द बट्टी तेल शेत्र खनन शेत्र संचालन है तू जमीन के अंदर पार पद्यूक्द मशीन है 40% है विशेश प्रकार की मशीन है प्लांट विशेश प्रकार की मशीन है प्लांट में आटा मील इस्टील उद्योक चीनी मील आदी में पर्यूक्द रोलर है उड़्जा बचत उपाय है तू पर्युक्त प्लांट मशीन है ठोस अवशिस प्रदार्तों के पुनः चक्रण और पुनः साधन प्राप्त करने वाले यंत्रों पर 40% है पवन चक्की और हवा से चलने वाले उपकरण पर भी 40% है अन्य प्रकार की मशीने प्लांट जिसमें कुछ विशेस प्रकार के उद्योग में पर्युक्त मशीने जैसे सभी प्रकार के वायू प्रदूशन, जल प्रदूशन, ठोस अवसिस प्रदूशन को सम्नियंतित करने वाले यंत्रों इन पर 40% है मूल सरशना प्रदान करने वाले उद्योगों में जल सोधन है तू लगाए गए उपकरणों एवं इस कारी है तू पर्युक्त पाइप पर 40% है करतिम सिल्क उत्पादन है तू पर्युक्त लखडी के फ्रेम इतन पर भी 40% है सिनो मोटोग्राफी फिल्मज बबल्स और इस्ट्यो लाइचP पर 40% है माचिस उद्योग में पध्युक लखडी के फ्रेम पर 40% है खनन उद्योग में प्रमुक्त वीबिन प्रकार के पाइप, रस्स्य और शुखशा लेंब इन पर 40% है नमक उद्योग में पद्योग पानी के हौज पर 40% है इस तरह से अब भी अपने देखा कि कुल मिलाकर ये कितने ब्लॉक होगे बिल्डिंग के तीन ब्लॉक है ब्लॉक 1, 2 और 3 समू 1, समू 2 और समू 3 और फनीचर का ये की ब्लॉक है ब्लॉक नमबर 4 और प्लान मशीन के 4 ब्लॉक है तो रेट आप डेप्रिशन अगर अपन देखे हैं तो बिल्डिंग में 5%, 10% और 40% के वाली रेट के समू है फनीचर में केवल एक ये है 10% वाला और प्लान मशीन में 4 तरह के हैं 15%, 20%, 30% और 40% कुल मिला के 40% से ज्यादा कोई भी जो है डेप्रिशन की रेट अलाव नहीं है